नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlogs में। मैं हूं आपका दोस्त पूजा, स्वागत करती हूँ आप सभी के मेरे चैनल पर। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। और मेरे बच्चों की तबीयत पहले से ठीक है अभी, और मेरी तबीयत जो है हल्की सी मतलब ठीक है, लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं है। अभी भी मेडिसिन चालू है, पाँच दिन का दवाई दिया है, अभी एक ही दिन हुआ था, यानी डेढ़ दिन हो चुका है। तो देख सकते हैं अभी सुबह सुबह मैंने लगा दिया है मोटर के तार, और छः बजे देखिए यहाँ पे कितना ज़्यादा जो है सर्दी के मौसम में अंधेरा हो जाती है। गेट खोलने में भी थोड़ा सा डर लगता है, लेकिन मेरे बर्तन की जो छीका होती है ना, रात को बर्तन मांज के बाहर रख देती हूँ, इस वजह से बाहर बाहर आना ही पड़ता है। और ये देखिए जो चौथे मंजिल पर लोग रहते हैं ना, आजकल नीचे मोटर ला के लगाते हैं क्योंकि ऊपर पानी चढ़ता ही नहीं है। या मैं जहाँ रहती हूँ ना, यहाँ पे पानी का बहुत ज़्यादा समस्या है।
देख सकते हैं।
ऊपर जो चौथी मंजिल है वहाँ से यहाँ तक तार लटकाना पड़ता है, यानी बहुत ही लंबी तार होती है। लेकिन मुझे डर इस बात का भी लगता है कि है ना, ये लोग मोटर लगाता है, लगाना तो पड़ेगा, पानी नहीं है जब, ये तो ऑब्वियसली मतलब बहुत ही नॉर्मल सी बात है। लेकिन छोटू जिस दिन बाहर उठ जाता है ना, तो मुझे पता नहीं लगता है, वो बाहर चला जाता है, तो डर लगता है कि वो तार को पकड़ ना ले, इस वजह से गेट बंद भी कर देती हूँ। लेकिन आजकल क्या वो खोल लेता है, उसे हाथ आने लगा है कुंडी वगैरह। तो मोटर के तार लगाने के बाद में मैं बाहर छीके में से लेके आई थी फाइव और फाइव में मैंने यहाँ पे दूध चढ़ा दिया छोटू के लिए। और देखिए हाथ को एक बार धो रही हूँ क्योंकि रात की हाथ जो है एक बार साबुन से वॉश किया था, लेकिन फिर भी बाहर गई हल्का सा गंदा हो ही जाता है। और दूध में जब उंगली डालती हूँ ना तो हाथ धोना मतलब ज़रूरी भी है। तो दूध मुझे गुनगुना करना होता है, तो दूध गुनगुना हो चुका था, तो इतना सा दूध जो है छोटू के लिए लेके जा रही हूँ। और यहाँ पे है ना फिर से मैंने गेट को पहले बंद कर दिया क्योंकि अंधेरा सा हो रहा है, डर लगता है। और जब सबको पता है मैं अकेली रहती हूँ तो दुनिया में किसी बात का विश्वास तो है ही नहीं, इस वजह से मुझे जो है गेट को बंद करना पड़ा, नहीं तो इतना सुबह गेट बंद करना मुझे भी अच्छा नहीं लगता। हल्के हल्के सी ठंडी हवा आती है ना, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन क्या करें, दुनिया अच्छी नहीं है, दुनिया पर भरोसा क्या करें। जब आपने इस तरह के दगा देते हैं तो फिर दुनिया से भरोसा तो उठ ही जाती है। तो यहाँ पे देखिए छोटू उठ चुका था दूध के लिए, अगर मैं एक मिनट भी लेट हो जाती तो वो रोने लग जाता। तो फाइनली मैंने छोटू को दूध दिया था और दूध पीने के बाद में मैं आ गई थी यहाँ पे वापस से रसोई में। और ये है मेरी खाली पेट की दवाई, सबसे पहले मुझे इसे लेना होता है। अभी देख सकते हैं चार दिन का दवाई मतलब रखी हुई है खाली पेट का, तो ये आज फर्स्ट डे ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पानी वगैरह निकाल लिया है और दवाई सुबह सुबह लेने में बहुत ही मतलब तकलीफ़ होती है। और ये जो दवाई थी ना, ये मतलब जैसे लिया मुंह में तो अंदर लेने में बहुत ही तकलीफ़ हुआ था। और सुबह सुबह दवाई लेते तो पूरा दिन थोड़ा वैसे ही जाता है। तो दवाई लेने के बाद में मैं यहाँ पर चला रही थी मेरे लिए दूध, और मुझे सोनू का लंच बनाना है, तो उसका टाइम जो है सेम वही टाइम है, तो मुझे उसी तरीके से काम करना पड़ेगा। तभी मैं नौ बजे से पहले पहले जो है रोटी सब्जी और बच्चों को ब्रेकफास्ट वगैरह कराना कंप्लीट होगा, तभी उसे कपड़े वगैरह भी पहनाना है, बहुत सारे काम होता है। और चाय के लिए मैंने यहाँ पे है ना उसी दूध में से और रात को दूध गर्म करके बाहर ही रख देती हूँ क्योंकि आजकल हल्की हल्की सर्दी पड़ने लगी है। इस वजह से उतना ज़्यादा अंदर रखने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैंने चम्मच जो है इसी डब्बे में रख रखी हूँ, चीनी के डब्बे में और चाय पत्ती के डब्बे में। तो एक छोटे चम्मच जो है चाय पत्ती डाल देती हूँ और एक छोटी चम्मच चाय नहीं चीनी डाल देती हूँ। तो दोस्तों उधर है ना मेरी चाय बन रही थी तो मैंने निकाल लिया लंच के लिए, यानी सोनू के लंच बॉक्स के लिए सब्ज़ी निकाला है। तो सब्ज़ी में मैंने आज है ना भिंडी निकाला है। तो भिंडी को धो रही हूँ और ये सोच रही हूँ कि हाथों हाथ भिंडी धोकर बनाने से ना कई बार वो सिल्की सिल्की सा रह जाता है, जो बच्चे भी खाना पसंद नहीं करते हैं। बर को तो बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगता, लेकिन बच्चों को सिल्की टाइप मतलब थोड़ा सा अच्छा लगता है। उन्हें निगलने में परेशानी नहीं होती, लेकिन ज़्यादा सिल्की होती है ना तो बच्चे भी नहीं पसंद करते। तो मैंने धो लिया और हाथे हाथ है ना काट रही हूँ। ताकि जब तक मेरी चाय बनती रहे ना, तब तक है ना मेरा ये जो भिंडी है वो कट कर बिल्कुल कंप्लीट हो जाए। तो मैं छौंक के उसके बाद में चाय पीऊँगी तो उससे है ना मेरा भिंडी भी सीख जाएगा, यानी पक जाएगी और मेरे चाय पीना भी कंप्लीट हो जाएगी। और दवाई ली हुई मुझे आधे घंटे से ज़्यादा हो गया था और चाय बनने में वैसे भी पंद्रह मिनट तो लग ही जाता है। अगर उसे अच्छे से उठा के यानी अच्छे से पका के बनाओगे तो उसमें टाइम तो लग ही है। आज की भिंडी में मैं है ना आलू नहीं डालूँगी क्योंकि आलू तब डालती हूँ मैं भिंडी में जब है ना भिंडी कम हो। तो आधी किलो भिंडी लाई थी, आधी किलो भिंडी में से मैंने पाव से ज़्यादा निकाल लिया है, इसलिए आज नहीं डालूँगी। बाकी नेक्स्ट टाइम जब भिंडी बनाऊँगी ना उस टाइम आलू डालूँगी क्योंकि नेक्स्ट टाइम के लिए जो भिंडी बची हुई है वो मतलब कम पड़ेगा, तो इस वजह से उसे रख दिया कम। तो उधर मेरी चाय पक चुकी थी, मैंने है ना निकाल लिया था, फाइव एन उतार के और चाय छान लिया था। तो छान के देखिए मैंने ग्लास में वहाँ पे साइड में रख दिया और यहाँ पे चढ़ा रही हूँ, जैसे कि मैंने आप सबको बताया अभी कि है ना कढ़ाई चढ़ाऊँगी उसके बाद में पीने लगूँगी चाय तो मेरा सब्ज़ी बन जाएगा। यहाँ पे मैंने एक छोटे चम्मच ऑयल डाल दिया है। वैसे मुझे है ना सरसों के तेल में पकाना चाहिए क्योंकि बच्चों का जुकाम एनी टाइम रहती है, लेकिन फिर भी मैं इस ऑयल का इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि ये ऑयल मेरे हाथ के पास मिल जाती है, क्योंकि इसी से है ना फ्राई करना वगैरह या कोई भी और काम करती हूँ तो सही रहता है। इस वजह से इसी का इस्तेमाल करती हूँ, लेकिन सोच रही हूँ बच्चों का खाने के लिए अलग से ऑयल निकालूँगी, यानी सरसों का तेल लेके आऊँगी, अभी फ़िलहाल मेरे पास है नहीं। तो देखिए मैंने डाला था जीरा, हींग मुझे मिला नहीं था, पता नहीं कहाँ रख दिया बच्चों ने डब्बा। तो जीरा डालने के बाद में जैसे जीरा अच्छा चटक चुका था तो उसके बाद में मैंने भिंडी को डाल दिया और थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है। और भिंडी को है ना मैंने चार मिनट के लिए धीमे गैस पर ढक दिया था, उसके बाद में ढक्कन हटा कर देखा तो भिंडी है ना मेरा पक चुका था। तो उसमें मैंने थोड़ा सा अमचूर पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दिया ताकि टमाटर नहीं डाला है ना उसमें खट्टा ही आ जाएगा और भिंडी का जो टेस्ट है ना वो बहुत ही अच्छा आएगा, बच्चों को थोड़ा अच्छा लगेगा। तो सारे मसाला डालने के बाद में फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अभी मेरा भिंडी है ना पिचहत्तर परसेंट तक पकी हुई है, पच्चीस परसेंट और भी बाकी है। तो मसाला डाल के देखिए फिर से एक बार मिक्स कर दिया है। और अभी सोच रही हूँ पहले आटा लगा के है ना रोटी बना लूँ, क्योंकि बच्चे अभी उठने वाले हैं। आज थोड़ा सा मौसम ज़्यादा ठंड है, इस वजह से अभी तक नहीं उठा है। नहीं तो अभी तक है ना छोटू घूमता रहता है किचन में। तो देखिए फाइनली मैंने दोबारा से ढक दिया है यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं रोटी। तो फाइनली मेरा रोटी जो है बनकर तैयार हो चुका था और रोटी बनाने में मुझे दस मिनट लग चुका था। तो मैंने यहाँ पे बच्चों की सोचा सबसे पहले नाश्ता परोस दूँ, सोनू के लिए और छोटू के लिए। बच्चे भी उठ चुके थे। तो आज मेरे साथ बहुत ही बड़ा दुर्घटना हो गया है, मतलब इतना बड़ा दुर्घटना हो गया ना, बहुत ही तकलीफ़ हुई। और अभी भी रोटी तोड़ रही हूँ ना तो हाथों में ऐसा लग रहा है आग पकड़ रखी हूँ। और सुबह सुबह क्या है, जैसे भिंडी का सब्ज़ी चढ़ा के है ना, लास्ट बार जब मैं ढक रही थी तो सोनू को आवाज़ लगा रही थी, सोनू उठो स्कूल जाना है, सोनू उठो। तो वो रात को कल है ना लेट सोया था, तो वो उठ नहीं रहा था, तो मैं ध्यान उसी में था। मैं ये भूल गई थी कि मैं ना तावे को गैस पर चढ़ा रखी हूँ, दिमाग से मेरा निकल गया था। तो गरम तावे को है ना हाथों से पकड़ लिया था दाएँ हाथ से, तो मेरे लोहे का तावा है तो पूरी तरह से है ना हाथ जल चुका था। ठुआ वगैरह नहीं चढ़ा क्योंकि मैंने उसे नमक के पानी में दस पंद्रह मिनट तक मतलब हाथ को डुबो के रखा और उसके बाद में फिर बर्फ़ से भी कई बार मतलब सिकाई कर लिया, तो इस वजह से थोड़ा राहत मिल गई। लेकिन अभी तक नौ नहीं बजा था, लेकिन आज मेरा पंद्रह बीस मिनट है ना ये हाथ के चक्कर में ख़राब हो गया। तो फाइनली मैंने बच्चों की है ना नाश्ता परोस दिया, लेकिन थोड़ा सोचा आज है ना कुछ थोड़ा अलग दे दूँ, क्योंकि हर रोज़ बच्चे भी खाना पसंद नहीं करते और सर्दी पड़ चुकी है, तो उनके लिए मैं ना पाव भर गुड़ लेके आई थी। तो थोड़ा सा गुड़ और थोड़ा सा प्याज काट दिया ताकि उनके खाने की आदत पड़े। और सोनू के थाली में भी मैंने थोड़ा सा गुड़ डाल दिया है ताकि वो भी थोड़ा खाना सीख जाए, और सर्दी का मौसम है तो वैसे भी गुड़ में आयरन की मात्रा काफ़ी होती है, तो गुड़ तो देना ही चाहिए बच्चों को या फिर बड़ों को। तो फाइनली मैंने थाली जो है बच्चों का ब्रेकफास्ट का परोस लिया है और यहाँ पे देख सकते हैं फिर भी अभी लंच बॉक्स वगैरह मैंने कुछ भी पैक नहीं किया, लेकिन हाथों में इतना जलन हो रही है ना, लेकिन अकेली हूँ क्या करूँ, अगर कोई और होता तो मैं उन्हें ज़रूर कहती कि आज आज तो कम से कम मॉर्निंग का सब कुछ तैयार हो चुका है, रोटी सब्जी वगैरह बस बच्चों को पैक करके और कपड़े पहना के ज़रूर तैयार कर दे। लेकिन क्या करें, बदकिस्मती है, जब अपने साथ छोड़ देता है तो फिर उम्मीद किससे करे, और अपनों से बढ़कर तो दुनिया में कोई होता भी नहीं है। और ऐसे अपने भी क्या, जो वो कहते हैं ना कि उधारी का सोना कान में लगा तो कान कटता है, तो ऐसे सोना भी किस काम का जो मजबूरी में अपन बेच भी ना सके और वो अपना भी ना कह सके, तो वही वाली बात है। तो सोनू के टिफ़िन में मैंने डाल दिया है एक रोटी और भिंडी की सब्जी, और आज के बाद है ना मैं उसके टिफ़िन जो है यही इस्तेमाल करने की कोशिश करूँगी। इमरजेंसी में जो है वो प्लास्टिक वाले टिफ़िन का इस्तेमाल करूँगी, क्योंकि बच्चों की तबीयत इतना ज़्यादा ख़राब रहने लगी है तो मैं डर गई हूँ इस वजह से है ना।
मैं टिफ़िन उनका चेंज करने का सोच लिया और फाइनली वो जो टिफ़िन है वो पाँच सौ रुपये का ख़रीद के लाई हूँ मैं स्टील का, उसी में देने का सोचा है, फाइनली फ़ैसला कर लिया। तो बच्चों को मैं वहाँ पे नाश्ता दे के बिठा दिया और यहाँ पे मैं रात की बर्तन जो भी बचा हुआ था वो सब छीके में रख रही हूँ। और अभी तक सोनू का है ना लंच मैंने पैक नहीं किया क्योंकि अभी गर्म है सब्जी, इस वजह से थोड़ा ठंड हो जाएगी, उसके बाद में पैक करूँगी। बर्तन वगैरह छिका में रखने के बाद में मैं यहाँ पे कर रही हूँ बचे हुए बर्तन। और ये सुबह सुबह का बर्तन है, ये चाय का हो गया, प्लेट वगैरह जो भी है, ये एक दो तो रात का है बस, बाकी अभी सुबह का ही है। तो ये सब का मार्च के इसलिए रख रही हूँ ताकि दिन में कोई काम ना हो और तबीयत भी ठीक नहीं है, अगर बर्तन इकट्ठे हो जाएंगे ना तो मांजने में भी परेशानी होती है। तो दो दो बर्तन जो भी हो जाएगा। और अभी टाइम है दस मिनट सोनू को बयान आने में, तो दस मिनट में मेरा इतना सा बर्तन हो जाएगा। उसके बाद में देखती हूँ फिर क्या करना होता है। और बर्तन कंप्लीट हो जाएगा ना तो एक टेंशन ख़त्म हो जाएगी। लेकिन मुझे कहीं जाना भी था, ये बिजली का बिल वगैरह जो है थोड़ा जमा कराने के लिए। आप सोच रहे होंगे बिजली का बिल तो ऑनलाइन भी करा सकते हैं। ऑनलाइन में क्या है, मेरे पास पैसा नहीं है फ़ोन पे में, और कैश में मेरे पास पड़ा है थोड़ा बहुत, तो उसी से बिजली का अगर नहीं भी हो पाए ना तो पानी का बिल तो ज़रूर करानी पड़ेगी, नहीं तो आजकल ये डिजिटल हो गई है ना, तो कहीं आने की ज़रूरत नहीं। पहले तो आ जाते थे लाइट वाले पानी वाले, तो पता लग जाता था काटने के लिए, तो उस टाइम पैसे थमा देते थे ना, या फिर दो महीने का जैसे हो जाता है तीन महीने का, तो उनको अगर एक महीने का दे दो और टाइम ले लो तो फिर वो मतलब थोड़ा इंतज़ार कर लेते थे। लेकिन आजकल ऐसा है जैसे लाइट का मतलब टाइम ओवर हो गया तो उसके बाद में वो लोग फिर अपना आप ही काट देता है वो ऑफिस से, उनको आने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इस वाली प्रॉब्लम की वजह से है ना, मत जैसे ड्यू हो जाता है तो एक महीने जैसे ड्यू होता है तो दूसरे महीने अपना आप ही सबसे पहले करवाना पड़ता है। तो दोस्तों देख सकते हैं दस मिनट में मेरा बर्तन बिल्कुल हो चुका है और वाइपर से पानी को भी क्लीन कर दिया है, क्योंकि मेरे पास इतना सा स्पेस है, अगर वो भी बुकिंग रहेगा ना तो फिर काम नहीं चलती है। और हाथों हाथ उसको पोंछ भी दिया ताकि बाबू का टिफ़िन अभी भी आ, मतलब पैक नहीं किया मैंने, तो यहीं पे सही रहेगा, सेफ है। तो फाइनली मैंने देख सकते हैं बाबू का लंच बॉक्स पैक कर दिया, यानी मेरा काम पूरी तरह से बच्चों का कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे छोटू ला के दिया है, मेरे को खाने वाला था नहीं क्योंकि उसने खाना खाया नहीं था। तो दोस्तों सोनू को खाना दिया कम से कम आधे घंटे से ज़्यादा हो गया। आज मॉर्निंग में वो भी नहीं खाना खा रहा है, बहुत भयंकर गुस्सा आ रहा है। और यहाँ मैं हाथों को दोबारा से सिकाई कर रही हूँ क्योंकि मेरे हाथों से ना बहुत ज़्यादा भाप सा निकल रहा है और है ना ऐसा लग रहा है मतलब बहुत ही तकलीफ़ हो रही है। लेकिन क्या करूँ, देख सकते हैं बहुत देर से ग्लास पकड़ी हुई हूँ, लगभग ज़्यादा नहीं तो पंद्रह मिनट हो चुका है, बर्फ़ पिघल चुका है एक ग्लास में से, लेकिन फिर भी मेरे हाथों की जलन जो है वो ठंडा नहीं हुआ। और एक जना हाथों से लिखना छोड़ के पैरों से लिख रहा है। देखिए पूरे फर्श में ना इस तरह से पेंसिल से मतलब निशान लगा रखा है।
तो दोस्तों हाथों में इतना ज़्यादा जलन हो रहा था, लेकिन क्या करें, फिर भी बीच में दोबारा से छोड़ दिया और फ्रिज के अंदर जो है ग्लास को रख दी और दोबारा से आ गई रसोई में। सोचा कि बच्चे को खाना खिला दूं, वैसे बीमार बच्चा है तो इनकी तबीयत और ज़्यादा बिगड़ जाएगी। तो हाथों में तो जलन हो रहा है, लेकिन दूसरे हाथ से फिर भी बच्चों को खिलाना ज़रूरी है। माँ हूँ और मेरे अलावा कोई है नहीं, इनका इस दुनिया में ही कोई नहीं है। तो फाइनली देख सकते हैं मैं यहाँ पे उसको खिलाने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन उसकी तबीयत ख़राब की वजह से ना लगता है इसका मुंह का जो टेस्ट है वो ख़राब हो चुका है, वो कुछ भी नहीं खाना चाहता है। नहीं तो मेरा बच्चा अकेले अपने हाथों से उठा के ये थोड़ा बहुत खा लेता है, बाकी का मैं खिला देती हूँ। और अभी तक देखिए हमारा सोनू भी बहुत ज़्यादा मतलब वो कर रहा है, नाटक कर रहा है। देखिए किस तरह खा रहा है, एक एक भिंडी उठा के खा रहा है किस तरह से। फिर भी शुक्र है भगवान का कि है ना उसने खाना खा तो लिया ना, वो मेरे लिए बहुत है। और मैंने फिर कहा कि ना थाली अपने सिंक में रखो और हाथ धो लो खुद से, क्योंकि बच्चे का आदत डालने की कोशिश कर रही हूँ ताकि वो खुद मतलब किसी पर डिपेंड ना हो, किसी पर ये नहीं कि हाथ धुला दो, सर्दी का मौसम है।
तो दोस्त।
तो ये थी मेरी आज की मॉर्निंग रूटीन। आज की वीडियो को ही एंड करती हूँ, मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।